Hello guys, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे कि अगर आपके period miss हो गए हैं, period miss होके एक हफ्ता या 10-12 दिन हो गए हैं, फिर अगर आपको हल्की सी स्पॉटिंग हो रही है या थोड़ी सी ब्लीडिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है जब period miss hone ke baad थोड़ी बहुत स्पॉटिंग होता है। कई महिलाओं को period miss hone ke baad हल्का सा brown discharge भी हो सकता है। फिर जब आप pregnancy test कर रहे हो तो वो नेगेटिव आता है, तो ऐसा क्यों होता है और इस ब्लीडिंग को आपको क्या समझना है। तो गाइज, अगर आपको हल्की स्पॉटिंग हो रही है पिंकिश या ब्राउनिश कलर की, तो ये implantation bleeding है। Implantation bleeding ज़्यादातर period miss hone से पहले होता है। अगर आपकी पीरियड डेट 10 तारीख है तो एक हफ्ते पहले यानी कि 3 या 4 तारीख को implantation bleeding हो सकती है। लेकिन अगर ओव्यूलेशन लेट हुआ है और इम्प्लांटेशन भी लेट हुआ है तो कई महिलाओं को period miss hone ke baad भी implantation bleeding हो सकती है। ये काफ़ी कम होता है लेकिन ये भी होता है। बट ध्यान रखें, अगर ब्लीडिंग हैवी है यानी कि पैड्स की ज़रूरत पड़ रही है या स्पॉटिंग के साथ क्लॉट्स भी आ रहे हैं तो ये implantation bleeding नहीं है। Implantation bleeding हल्की होती है और उसमें क्लॉट्स नहीं आते हैं। अगर हल्की फुल्की स्पॉटिंग है और बिना पैड्स के ही काम चल रहा है तो ये implantation bleeding है, यानी कि आपकी pregnancy रुक चुकी है। अब अगर pregnancy रुक गई है तो pregnancy test negative क्यों आ रहा है? क्योंकि अभी जस्ट इम्प्लांटेशन हुआ है। इम्प्लांटेशन hone ke baad body में एचसीजी लेवल्स धीरे धीरे बढ़ते हैं, जिससे यूरिन pregnancy test kit में डिटेक्ट होता है। तो अगर आपको implantation bleeding हुई है तो 3-4 दिन बाद मॉर्निंग यूरिन से आप टेस्ट कर सकते हो। Implantation bleeding ke baad भी कई बार 2 हफ्ते लग जाते हैं pregnancy test positive आने में। तो अगर आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं तो implantation bleeding के 2 दिन बाद हर अल्टरनेट डेज पर आप टेस्ट कर सकते हो। अगर हल्की लाइन आती है तो वो अर्ली pregnancy है। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।